ये कहानी बहुत ही फेमस और मशहूर प्रोड्यूसर करण भट्ट की है। करण भट्ट एक बार अपनी एक हॉरर मूवी की शूटिंग के लिए मुंबई की एक चौल को सिलेक्ट करते हैं। जैसे ही वो उस चौल को अंदर से देखने जाते हैं तो उन्हें किसी के हंसने की आवाज़ आती है। वो सोचते हैं हॉरर मूवी बनाते बनाते हो सकता है ऑटोमेटिक मुझे वहम होने लगे हैं। फिर थोड़ा आगे चलते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कोई उनके पीछे से आ रहा है। वो फटाफट वहां से बाहर निकलकर अपने असिस्टेंट को चोल को बुक करवाने के लिए कहते हैं। कुछ दिन बाद हॉरर मूवी की पूरी टीम वहां आकर शूट कर रही थी। करण सर भी अपने असिस्टेंट के साथ सीन को क्रिएट करवा रहे थे। पूरी शूटिंग क्लोज हो जाती है, सब घर चले जाते हैं। रात में फ्री होकर करण सर उस हॉरर मूवी को रिटर्न चेक करने के लिए अपने लैपटॉप में सीडी लगाकर देखते हैं। इतने में ही वो चौंक जाते हैं और अपने असिस्टेंट को कॉल करके घर बुलाते हैं। असिस्टेंट के आने पर वो फिर से लैपटॉप को ऑन करते हैं तो वो लोग देखते हैं हर सीन में एक लड़का बार बार उन्हें घूर रहा है, मानो वो कैमरे से सिर्फ करण सर को घूर रहा हो। इतने में करण सर का असिस्टेंट बोला, सर ये तो वही लड़का है, लेकिन शूट करने के दौरान ये वहाँ नहीं था, फिर ये कैमरे में से आप सीडी में किस तरह से दिखाई दे रहा है? करण सर पूछते हैं, कौन? सर वही जो कुछ दिन पहले हमारे यहाँ ऑडिशन पर आया था। करण सर पूछते हैं, लेकिन ये लड़का तो उस टाइम जिंदा था, फिर ये इस लड़के की आत्मा कैसे हो सकती है? इसका मतलब कि इस लड़के की डेथ हो चुकी है। ये सब जानने के लिए उन्होंने सोचा क्यों ना किसी तांत्रिक को बुलाकर उस चोल में ले जाया जाए। फिर तांत्रिक चोल में उस लड़के की आत्मा को बुलाकर पूछता है, तुम इन लोगों को क्यों परेशान कर रहे हो? वो लड़का वहां आकर जोर जोर से चिल्लाकर रोता है और कहता है, मैं एक छोटे से गांव बिरमावल का रहने वाला था। मुझे एक्टिंग बहुत पसंद थी। मैं गांव के छोटे मोटे नाटकों में रोल करता था। फिर मेरा पैशन ही एक्टिंग बन गया। मैंने घर वालों से परमिशन ली और मुंबई काम करने के लिए आ गया। फिर मैंने मुंबई आकर एक चौल में रेंट पर एक रूम लिया। बहुत सारे प्रोडक्शन हाउस में ट्राई किया। छः महीने तक काफ़ी स्ट्रगल किया, दिन रात मेहनत की। घर से माँ बाप का कॉल आया, वो पूछते काम मिला? नहीं मिले तो अब कभी मुंबई जाने के नाम भी मत लेना।
फिर एक दिन करण सर की हॉरर मूवी का ऑडिशन था। मैंने सुबह से अच्छे से तैयारी कर रखी थी और ऑडिशन भी बहुत अच्छे से हुआ और आपके असिस्टेंट का शाम को कॉल आया, मेरा सिलेक्शन हो गया है। मैं बहुत ज़्यादा खुश था। घर परिवार दोस्तों को सभी को बोल दिया मुझे एक मूवी में काम मिल गया है। सभी बहुत खुश थे। मैं सुबह उठा, करण सर के असिस्टेंट को कॉल किया, लेकिन उन्होंने कॉल अटेंड नहीं किया। और जब मैं शाम को वहाँ पहुँचा तो वहाँ बहुत सारे सेलिब्रिटी थे और पार्टी भी बहुत अच्छी चल रही थी। लोग काफ़ी इंजॉय कर रहे थे। मैंने करण सर से पूछा, सर वो मेरा रोल? तो इन्होंने सभी के सामने मुझे चिल्लाया और कहा, शक्ल देखी आईने में, गांव के गंवार, तुम लोग मूवी में काम करोगे, वो तो मैंने ऐसे ही कह दिया था। मेरी बहुत ज़्यादा इंसल्ट करी। फिर घर आकर डिप्रेशन में आकर मैंने इसी चौल में फांसी लगा ली थी। मैं यहीं रहता था। ये सारी बातें सुनकर करण सर ने उससे माफ़ी मांगी और कहा, मैं अब कभी भी ऐसा नहीं करूँगा और तुम्हारा वो रोल अब मैं तुम्हारे ही जैसे गांव के किसी टैलेंटेड लड़के को दूंगा। प्रशांत ये सुनकर शांत हो गया और वहाँ से चला जाता है।